नवस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चेनल जिके बाई सुनिल सर्मियाप सभी का स्वागत हैं दोस्तों राधसान जोग्रोफी के पेपर नमर 37 में आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ राधसान के उद्योगों से सम्मंदित कुछ महत्योपुन क्यूशन राधसान के उद्योगों को हलांकी मैंने दो वीडियो पहले डाल दिये हैं ठीक हैं अब यहां पर मैं राधसान के उद्योगों के सेस रह गए क्यूशन जो मेरी दिस्ट्रिकोंड से बहुत ज्यादा एक्जाम के लिए महत्तुपुन है वो क्यूशन मैं यहां लेकर उपस्तित हुआँ दोस्तों इसमें से बहुत से क्यूशन ऐसे भी है जो साइद आप पहली बार पढ़ेंगे पहली बार सुनेंगे जिन दोस्तों ने अभी तक इसे लन को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इस लन को सब्सक्राइब करें बेल आइकन की बटन को दबाएं ताकि नोटिफिकेसन आपके पास सबसे पहले पहुंश सकें तैंक्यू दोस्तों चलिए आगे हम बात करते हैं आज का हमारा पहला क्यूशन राज्य के किस सहर को किंदर सरकार ने वस्तर निर्या तक नगर का दरजा दिया है मतलब यहां दोस्तों आपको उस सहर के बारे में बताना है राज्य का कोई एक सहर है जिसको किंदर सरकार ने किसने किंदर सरकार ने दोस्तों किंदर सरकार ने फरवरी 2019 में हालांकि उद्धोगों का ये एक करंट का क्यूशन 2009 में किंदर सरकार ने भीलवाडा को वस्तर निर्यातक नगर के रूप में दर्जा दिया गया कि भीलवाडा जो है राधस्तान का नगर या सहर जो है ये वस्तर निर्यातक नगर की रूप में जाता है क्योंकि भीलवाडा का एक तो कोन गुलाब पुरा दूसरा कोन है भीलवाडा का गंगा पुर ये दोनों वस्तर उत्पादन के लिए बहुत ज्यादा महतोपुने और भीलवाडा में एक और मिल भी है जिसका नाम है विजे नगर कोटन मिल्स ये सबी यहां वस्तरों के उत्पादन करने की वज़े से भीलवाडा को केंदर सरकार ने वस्तर निर्यातक के रूप में दर्जा देने का कारिये किया ठीक है तो ये बहुत ज़्यादा महतोपुन ह ठीक है अपन ये भी कह सकते हैं दोस्तों कि भारस सरकार ने भीरवाडा को टाउन ओफ एक्सपोर्ट एक्सिलेंस फॉर टेक्स्टाइल घोसित किया गया मतलब मैं यहां बता रहूं आपको वस्तर निर्यातक नगर ठीक है लेकिन अगर इंग्लिस में भी यह आ सकता है भीलवाडा को किंदर सरकार ने दरजा दिया ठीक है इसलिए भीलवाडा को कहा जाता है राधसान का मैंचेस्टर क्या कहा जाता है राधसान का मैंचेस्टर या फिर भीलवाडा को कहा जाता है राधसान की वस्तर नगरी क्या कहा जाता है वस्तर नगरी दोस्तों मेरा यही नहीं जाने कि आप सेक्ता नहीं है पूरी जोग्रफी के क्यूस्टन जो है वो आपको समय समय पर तयार करवा दोंगा चलिए अगला क्यूस्टन है रजसन टेक्स्टाइल मिल्स भवानी मंडी जालावार की स्तापना कब की गई दोस्तों ये एक वस्तर मील टेक्स्टाइल मिल्स है जो भवानी मंडी आमकस्तान पर कौन से जिले में स्तीत है जालावार जिले में स्तीत है ठीक है इस कंपनी की स्तापना कब हुई रजसन टेक् 1968 में कि राजसन टेक्स्टाइल्स निल्स जो कहां स्थीत है भवानी मंडी जहलाबार में स्थीत है इसकी स्थापना कब की गई 1968 में की गई अगरा क्यूसन उन विकास के लिए एसिया का सबसे बड़ा अनुसंधान किंद्रे राज्ये में निम्न में से कहां खोला गया किसके बेडों की उन के विकास के लिए एसिया महादीब का सबसे बड़ा क्या कह सकते हैं अनुसंधान कंद्र कह सकते हैं जो राजी का यह नहीं भारत कैंडर एसिया दीप का सबसे बड़ा अनुसंधान किंद्र होगा वो कहां होगा तो दोस्तों वह होगा टोंक में और टोंक में कहां पर होगा अविकान नगर कहां पर होगा अविकान नगर दोस्तों जब अपन रास्तन के पसुधन में भेड़ पालन के बारे में पढ़ते हैं किसके बारे म अनुसंधान केंदर के लिए अभीका नगर मालपुरा टॉक में जहां केंदर ये भेड़ अनुसंधान केंदर भी है और केंदर यहां उन का अनुसंधान केंदर भी है तो अभीका नगर टॉक्षन में टॉक नहीं आकर अभीका नगर भी आ सकता है या मैंने यहां दिया है ज सारदुल टेक्स्टाइल्स लिमिटेड मिल्स। ये एक कमपनी मिलका नाम कार खाने का नाम। कहां ऩीत है। यह चार अपने पास option है सरदूर टेक्स्टाइल्स लिमिटेड मिल्स श्री गंगा नगर में स्थित है कहा स्थित है स्री गंगा नगर में स्थित है दोस्तों इस मिल की सापना कब हुई थी 43 में कब वी है सारदूल टेक्स्टार्स लिमिटेड मिल्स की स्ताफणा 1946 में राधस्तान की स्री गंगा नगर जिले में हुई है ठीक है अगला क्युसान राज्ये में निम्न में से कहा सेंट गोबेन ग्लास फेक्टरी स्तीत है देखिए दोस्तों इसके एक सिमकोर ग्लास फेक्टरी इंडस्ट्री का नाम भी आता है लेकिन मैंने यहां सार्थ दे दिये सेंट गोबेन ग्लास फेक्टरी का नाम दे दिया कि और कोई नहीं सेंट गोबेन ग्लास फिक्टरी निम्र में से कहां स्थीते हैं ठीक है तो दोस्तों ये कहां स्थीते हैं ये भिवाडी अलवर में स्थीते हैं सेंट गोबेन सेंट गोबेन जो है ये दोस्तों फ्रांस की एक कंपनी है कौन से देसके हैं ये फ्रांस की एक कं जिसका नाम है कहरानी क्षित्र कौन सा क्षित्र है कहरानी क्षित्र भिवाडी अलवर में सेंट गोबेंस ग्लास फिक्ट्री की स्थापना की गई ये फ्रांस की प्रसिद ग्लास निर्माता कंपनी है जिसने राज्य सरकार के साथ एक करार करके अलवर के भिवाडी के कहरानी गप्शिद इस्तापना कब हुई तो 25 अगस्त 2010 को ठीक है अगर दोस्तों यहाँ नाम आजे कि सेम कोर क्या नाम आजे सेंट बोबिन की जगह क्या आजे सेम कोर ग्लास सेम कोर ग्लास इंडस्ट्रीज कहां सतीत है तो यह दोस्तों कोटा में सतीत है कहां सतीत है सेम कोर ग्लास इंडस्ट्रीज कोटा में सतीत है जो क्या करती है जो टीवी जो होता ना टीवी उस टीवी की पिक्चर ट्यूब का निर्माने करती है कौन सेमकोर ग्लास इंडस्टी जो है ये टीवी की पिक्चर ट्यूब का निर्मान करती है बनाती है और ये कहां स्थीत है कोटा में सेंट गोबिंस अलवर में सेमकोर ग्ला प्रिसीजन क्या नाम आजे प्रिसीजन प्रिसीजन ग्लास वर्क्स ग्लास से वर्क्स नाम आजे तो दोस्तों यह कारखाना कहां सतीत है यह धौलपूर में सतीत है क्या नाम आजे डी हाई टेक प्रिसीजन ग्लास वर्क्स कहां का कारखाना कहां सतीत है तो यह कहां सतीत है ध गंगानगर सुगर मिल्स जो लिमिटेड है जो गंगानगर में चीनी मील है ठीक है ये उस कार खाने के लिए बोतले बनाने का बीकर्स बनाने का फ्लास बनाने का काम करती है दोस्तों शेत्रक ये तीन प्रकार के होते हैं जैसे नाम आता है क्या कि स्वामित्वे के आधार पर उद्योगों के प्रकार की हम बात करें तो कुछ उद्योग ऐसे होते हैं जो सहकारी क्षेत्रक की होते हैं कैसे होते है सहकारी सारवजनीक मतब सरकारी ठीक है तो the high-tech precision glass works है ये कैसे क्षेत्रक है सारवजनीक शेत्रक है कभी कभी एक्जाम में क्यूसन ये भी आ जाता है कि निम्न में से सर्वजनिक शेत्रक का कार खाना है तो glass brush में आता है तो the high-tech precision glass brush जो है ये सर्वजनिक शेत्रक का कार खाना है ठीक, चलिए अगला क्यूसन है निम्न में से किस जिले में भविस्यमी सरबादिक सिमेंट उत्पादन की संभावना है यहां आपको यह सरच करना है दोस्तों ढूंझना है कि शलमीर है हलांकि अगर हम बात करें तो वर्तमान समय में चितोडगर जिला जो है महतुपुर सिमेंट उत्पादक जिला है लेकिन भविश्य की बात करें तो नाम किसका आता है जैसल मेर का आता है ठीक है वहां स्थिक जो चूना पत्थर है वो सिमेंट उद्योग के बिल्कुल कच्छे माल की कि गृattach ते जो बिड्ला गृद्वरस तापित मंगलं सिमेंट कारखाना डेखिए कूशन में ही एक और क्यूशन आजयें कि मंगलं सिमेंट कारखाने की स्थापना करी तो कौन से गरूप के द्वारा वेला गृद्वरस द्वारा कंवारा में में से कहां स्थीते हैं ठीक क्या नाम है मोडडग में जो कार खाना है जो मंगलम सिमेंट की नाम से स्थीत है यह कोटा में स्थीत है और यह बिड़ला ग्रूप के द्वारा स्थापित एके कार खाना है किसकी द्वारा है बिड़ला ग्रूप के द्वारा अगर दोस्तों कन्फ्यूज नहीं हो ना आपको चितोडगड आपको ऐसा लगता होगा कि क्या पता बिड़ला ग्रूप के द्वरा स्थापित चितोडगड में होगा लेकिन दोस्तों चितोडगड में जो कार खाना है सिमेंट का वह बिड़ला सिमेंट वर्क्स है कहां स्थीता तो नाम आएगा चितोडगड लेकिन बिडला ग्रुप के द्वारा स्तापित मंगलम सिमेंट का पूशा जाए तो मोडग कोटा मोडग क्या है कोटा है ठीक तो ये बात आपको यहां ध्याने रख रही है खारिया खंगार के बारे में आपको पता है ये सब ये स तो जस्टे के खनन और परिसोधन के लिए परिसोधन मतलब उसकी साथ सफाई का कारिये हेतु कारखाना हिंदूस्तान जिंक लिमिटेट नामक कारखाना स्थित है कि निम्र में से कहां स्थित है ठीक है तो दोस्तों राज्य में जस्टे के खनन और परिसोधन हेतु दो संदेरिया चितोडगड में संदेरिया नामकस्तान है जो कहां पड़ता है चितोडगड में पड़ता है ठीक है दोस्तों राज्ये में जस्चे खनन और परिसोधन हेतु कारणत ये जो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो कारखाना है इसकी स्तापना 10 जनवरी 10 जनवरी 1966 को क तो एक तो देबारी उदेपुर में इसके परिसोदन का कारखाना है और जस्ते का दूसरा जो परिसोदन का कारखाना है वो कहा है चंदेरिया चितोडगड में स्तीत है ठीक है अब एक नई परियोजना और भी है दोस्तो जो भीरवाडा के रामपुरा आंगूचा में भीरव जिले के रामपूरा अंगूचा में यह क्या करेगा यह हिंदूस्तान जिंक लिमिटेड एक नई परियुजना एक नया वहां कामें करेगा ठीक है इस तरह से तीन वर्तमान समय की बात करें तो दो देबारी उदेपुर और संदेरिया की तोड़ गड़ अगला क्यूशन है हिंदूस्तान कोपर लिमिटेड जुन-जुनो खेतरी में है जुन-जुन के कहां स्थित है खेतरी में कार खाने की स्तापना अमेरिका की निमनेश से कौनशी कंपनी की द्वारा की गई अब देखो क्यूशन में दूसरा क्यूशन है हिंदूस्तान कोपर लिमिटेड राज कि वह company जो America की है जो Hindustan Cooper Limited खेतड़ी जुन-जुनु में कारिये कर रही है तो वह कौन सी है तो वह Western Nap Engineering Company ये कहा की है ये America में है अमेरिका की है और र advoc Remember li जुन-जुनु में ताम्बे के खनन का कारिये या उससे समंधित कारिये करती है ठीक है दोस्तों यह अपने आपे देखिए कितने क्यूशन एक साथ होगे हिंदुस्तान को पर लिमिटेड खेतरी जुन जनू अगरा क्यूशन आज है कि यह कौन से देश की अमेरिका की कंपनी का नाम वेस्टरन नेट इंजिनियरिंगे कंपनी ठीक चलो आगे बात करते हैं देखि है अगला क्यूशन हिंदुस्तान मसीन टूल्स अजमेर अगर राज्य के संबन में पूछा जाएं कि हिंदुस्तान मसीन टूल्स कहां सीत है तो हिंदुस्तान मसीन टूल्स या हम्ट आ सकता है सोल्ट में नाम क्या सकता है है हिंदुस्तान मसीन टूल्स कहां है अजमेर में ठीक है ये अजमेर कंपनी की स्टापना निम में से किस देश के सहयोग से की गई मतलब ये जो कारखाना या हिंदुस्तान मसिल स्टूल्स जो अजमेर में कंपनी है ये कौन से देश के सहयोग से स्टापित की गई तो दोस्तों ये चेकोस लवाकिया की सहयोग से स्तापित की गई, कब की गई, ये कमपनी 1967 में स्तापिते की गई, कब की गई, 1967 में, ये क्या करती है, ये SMT की घडिया नाम आपने समय देखने के काम आती है, वो SMT की घडिया बनाने, मसीनरी, ग्रैंडिंग मसीनों का क्या करत है तो यह चठी है चठी काई थी जो 2017 के बाद क्या है बंद है अब यह कारिय करना इसने बंद कर रख है 2017 में इसने काम करना क्या कर दिया था बंद कर दिया था इस कंपनी के अलाबा भारत में पाँच और स्थानों पर SMT के कुछ कार खाने स्थापित हैं या स्थित हैं चलिए अगला क्यूटन राजशान राज्जी वितनिगम की स्थापना कब हुए राजशान राज्जे देखे दोस्तों तो राजसान राज्य वित निगम, पहले आपको ये पता होना चाहिए कि राजसान राज्य वित निगम है क्या, ठीक है, तो ये दोस्तों क्या है, ये उद्योगों को, उद्योगों को वितिये सुविध्य उप्लब्द करवाने के लिए, उद्योगों को वितिये सुविध्य अपलब्द करवाने के लिए सन उन्नीस सो पच्पन में राज्टान राज्जे वित निगम की स्थाफणा की गई तो उद्ध्योगों को वितिय सुविध्य उपलब्द करवाने के लिए ठीक है उज्योगों को वितिये सुविध्य उप्लब्द करवाने के लिए सन 1975 में राजसान राज्ये वित निगम की स्थापना की गई जिसका वर्तमान में जो मुख्याले है वो कहां स्थीत है वो जैपूर में स्थीत है ठीक है चलिए अगरा क्यूशन राजसान स्थेट केमिकल वर्क्स डीडवाना में देखो पहला अगर कि सुना आजे कि राजसान स्थेट केमिकल वर्क्स स्थीत है तो कहां स्थीत है डीडवाना में की स्थापना कब हुई तो दोस्तो इसकी स्थापना सन 1964 में की गई है वैसे इससे समंदित राज्ये में रा इए बी अपने आपने बहुत ज़्यादा महतुपुन है, ऐसे क्यूशन का समय एक ती थी या सन के बारे में पूचhma जा सकता है, ठीक है? अगला क्यूशन है निमन मेसे राधसान के कि सहर को राधसान का स्कोटने कहा जाता है अपने आप में बहुत ज़्यादा महतुपुल किसना दोस्तों कि निम्र में से कौन से राजसान के कौन से सहर को राजसान का स्कोटलेंड कहा जाता है देखिए दोस्तो अलवर जो है अलवर को रदसान का स्कोटलेंड की संग्या दी गई है किसको अलवर जिले को क्यों दी गई है तो देखिए दोस्तो वर्तमान में अलवर जिले है अलवर जिले में सराब के सबसे ज़्यादा कार खाने है सराब के सबसे अधिक कार खाने होने क कारण सबसे अधिक कार खाने होने के कारण राजसान के अलवर जिले को राजसान का स्कोट लेंड कहा जाता है ठीक है सराव फेक्ट्रियों के कारण कि इनके कारण सराव फेक्ट्रियों की संख्या अधिक होने के कारण और राज्ये में सरवादिक सराव की जो फेक्ट्रियां है वो अलवर जले में है इसलिए इससे राधस्तान का स्कोट लेन कहा जाता है ठीक है नेक्स्ट यूसन अगला क्यूसन दोस्तों राज्य में सिमेंट का पहला कारखाना निम्र में से कौन से स्थान पर खोला गया ये भी अपने आप में एक महधान दोस्तों राधस्टों राधस्तां राधस्तों क्यूसन और पहले एकजाम्र में पूछय ये राध्य में पहला कारखाना निम्री 1972 में लाखेयरी बूंदी किस पर गो सीमें पर कमपनी के द्वारा इसके द्वारा क्लिक निक्सन कमपनी के द्वारा राज्ये में पहला सिमेंट का कारखाना खोला गया अगर एक्जाम में क्यूसन आजे कि राज्ये में पहला सिमेंट का कारखाना कब खोला गया तो 1912-13 में ठीक है कहां खोला गया लाखेरी बूंदी में क भारत का पहला सफेद सिमेंट का कारखाना दोस्तो भारत का पहला सफेद सिमेंट का कारखाना गोटन नागोर में सन 1984 में स्तापित किया गया और ये भारत का पहला सिमेंट का कारखाना है और सिमेंट के कारखाने का नाम क्या है जे के वाइट वाइट का मतब क्या है सफेद वाइट सिमेंट का रखाना जेक के वाइट सिमेंट का रखाना गोटन नागोर और ये जेक के वाइट सिमेंट का रखाना ही भारत का पहला सफेद सिमेंट का का रखाना है जिसकी सापना सन 1984 में की गई ठीक है हलांकि भोपालगड जोदपुर ह ये भी सफेज सिमेंट का कारखाना है लेकिन पहला नहीं है खारिया खंगार जोदपुर में है ये भी सफेज सिमेंट का कारखाना है और ये राज्ये का सबसे बड़ा सफेज सिमेंट के कारखाने की रूप में पहचान रखता है ठीक है तो ये क्यूसन दोस्तों बहुत ज़ ट्यूब बनाने का कारखाना स्थित है बिलकुल कन्फ्यूज करने वाला क्युस्टन ठीक है निम में से कहां ट्यूब बनाने का कारखाना स्थित है अब आपको दिख रहा होगा आपको तो सीधा राजसमंद दिखता है कांकरोली नाम दिखता है ठीक है लेकिन आपका कन्फ् का कारखाना स्थीत है ठीक है लेकिन दोस्तों यहाद रखना राजसमंद के कहां करोली में जेके टायर की नाम से कारखाना है ठीक है मैंने क्यूस्टन में जेके टायर का नाम नहीं लिखा हाली की बात करें करंट की बात करें तो दोस्तों अलवर जिले में टायर और ट्यूब बनाने का कारखाना खोला गया लगबग 18 करोड की लागत से हाल ही में इस कारखाने की सापना की गई है कौन से जिले में अलवर जिले में कौन से जिले में अलवर अब अगर क्यूशन आता है कि जेक के टायर इसका कारखाना है तब तो राजसमंद के कांकरोली में ठीक है अग हाली में अलवर में टायर और ट्यूब बनाने का कार खाने की साफना की गई जिसकी कुल जो लागत है वो लगबक कितनी है अठारा क्रोड की लागत आंकी गई है ठीक है अगला क्यूसर मुख्य मंत्री स्वावलंबन योजना की सुरुवात कब होई ये भी अपने आप में ए पावलंबन योजना की सुरुवाते हुई है इसकी तैत क्या किया दोस्तों ये राज्य सरकार के द्वरा चलाई गई एके योजना है किसके द्वरा राज्य सरकार के द्वरा कि राज्य सरकार के द्वरा नितिकत दस्तावेजों में निहित संकलपनों की जो घुसना है उसम कि इसी के उप्लक्से में सन 2013 में मुख्य मंत्री स्वावलंबन योजना का प्रारंब किया गया ठीक है तो कब 2013 में चलिए अगरा क्यूशन राजिस्तान उद्दोग वै खनीज विकास निगम लिमिटेड की स्थाफना कब हुई ये क्यूशन भी अपने आप में बहुत ज्यादा महत्योपुन है कि राजिस्तान उद्दोग और खनीज विकास निगम लिमिटेड दोस्तों हम उसको ये भी कह सकते हैं कि रिको का नाम स्थापने सुना होगा ठीक है तो इसकी जो स्थापना है वो 28 March 1909 को हुई है कब हुई है 28 March 1909 को कि 28 March 1909 को राधसान उद्योग एवं खनीज विकास निगम लिमिटेड की स्थापना हुई जिसको अपने यह कह सकते हैं पार आई-म डी-सी ठीक है क्या स्थापना ही लेकिन दो नवंबर 1989 में राधसान राज्ये खनीज विकास निगम अब देखो उद्द्योग सब्द को हटा दिया कब अटाया यह उद्द्योग सब्द को हटाया 1989 में और नाम क्या कर दिया राधसान राज्य खनीज विकास निगम ठीक है और अलग से एक साल बाद 1980 में राज्य राज्य उद्योगिक विकास विनियोग लिमिटेड की सापना कर दी गई जिसको अपन क्या कहते हैं रिको कहते हैं क्या कहते हैं रिको एक बार दुबारा समझने हाँ शुरुवात में 28 मार्च 1989 को राज्य उद्योग और खनीज विकास निगम लिमिटेड की सापना हुई मतब एक तो उद्योग और दूसरा खनीज दोनों की एक साथ सापना हुई 28 मार्च 1989 को ठीक है लेकिन दोस्तों क्या होता है 1989 में खनीज सब्द को हटा दिया गया और कर दिया रादस्तान राज्य खनीज विकास निगम ठीक है उसको हम कहेंगे क्या कहेंगे आर एस आर एस एम डी सी ठीक है लेकिन जनवरी 1980 में अब उद्योग सब जो हटा है था उसके लिए एक नया विभाग गठित करना है इसके लिए क्या किया गया 1980 में रादस्तान राज्य ओद्यूगित विकास वे विन्योग निगम लिमिटेड के नाम से आर डबल आई सी ओ रिको के नाम से एक नए विभाग की स्ताफना कर दी गई ये कब कर दी गई 1980 में तो आपको कनफ्यूज नहीं होना है मनें आपको विस्तार से बता दिया है कि राजस्तान उद्यूग वे खनीज विकास निगम लिमिटेड क्या है ठीक है ये कब अलग-अलग हुआ कब इसका गठन हुआ और कौन-कौन से समंदित क्यूशन पूछे जा सकते हैं चलिए जहां निर्यात सवर्दन उद्यूगिक पारक नहीं है कि इनमें से कौन सा स्थान ऐसा है जहां पर निर्यात सवर्दन उद्यूगिक पारक नहीं है जिसको अपन ये भी कहते हैं ई-पी-आई-पी ये कहां स्थित नहीं है इनमें से कौन से स्थान पर स्थिते नहीं है तो सितापुरा जेपुर है जो देश का पहला निर्यात सवर्दन अद्योगिक पारक है दूसरा सितापुरा जेपुर तीसरा बोरनाडा जोदपुर और चोथा जो है वो था नीमराना अलवर जो कहा है नीमराना अलवर में स्तिते यह चार है राजी में निर्याद सवर्दन ओद्योगी के पारक इसमें से कौन सा खुस खेड़ा अलवर में निर्याद सवर्दन खुस केड़ा अलबर नहीं है बोरनड़ा भी है सितापुरा जेपुर भी है एक सितापुरा जेपुर जो पहला है 1997 में जिसकी स्तापना की गई थी और ये देश का पहला ये देश का क्या है पहला निर्यात सबर्दन उद्द्योगीक पारके है ठीक है दोस्तो आज का तो पुनक्यूसन है कि जापान की तरह अब दक्सनी कोरिया उद्मियों के लिए पहले जापान के लिए बनाया था ठीक है अब जापान की तरज पर ही दक्सनी कोरिया के दोग पतियों क्यों आकरसित करने के लिए राज्जे में कोरिया जोन विक्सित किया गया कोरिया जोन ये नीमन मेंसे कहां सापित किया गया नीमन मेंसे कौन से स्थान पर ये जोन सापित किया गया है तो दोस्तों ये किया गया घिलोट और घिलोट कहां है अलवर में जो नीमरणा के निकट है जो किसके निकट है नीमरणा घिलोट नीमरणा अलवर में जापान की तरही दक्सनी कोरिया के उद्मियों को आकरसित करने के लिए कोरिया जोन विक्सिते किया गया ठीक है दोस्तों ये कोरिया जोन कब विक्षित किया गया है? ये 11 मार्च 2013 को दिल्ली में रिको की और से रिको की कमपनी का एक MD था नवीन महाजन और दक्सिनी कोरिया की व्यापारिक सवर्धन अजेंसी कोट्रा जिसे कहा जाता है? क्या कहा जाता है? ये दक्सिनी कोरिया की कमपनी का नाम है दक्सिनी कोरिया व्यापारिक सवर्धन अजेंसी एक तो कोट्रा और एक रिको का परमुक था MD जिनका नाम था नवीन महाजन इन दोनों के मद्दे समझ होता हुआ कब 11 मार्च 2013 को ठीक है? इसी मद्दे समझ होता हुआ और ठीक है? और ये कहां कि गिलोट अलवर में नीमराना अलवर में ऐसा एक कोरिया जोन भी किसित किया जाएगा दोस्तों आज के आपको ये क्यूसरम कैसे लगे? मुझे आप कमेंट बोक्स में जरूर बताएं जिन दोस्तों ने अब रितक इसे लोगो सब्सक्राइब नहीं किया है और जिन उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेर करें थेंक्यू, जैहिन, जैहिन